आपके पास tecno spark go 2024 है या गो सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप fingerprint lock set कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो यहाँ पे अभी मैंने ये वाला लॉक सेट किया हुआ है फ़ोन में। तो स्क्रीन पे कोई भी लॉक सेट है, कोई मैटर नहीं करता। आपको जाना है सेटिंग पे, स्क्रॉल करना है, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है, fingerprint पे क्लिक करना है, आपके फ़ोन का लॉक एंटर करेंगे, एरो पे क्लिक कर लेंगे, ऐड fingerprint पे जाएंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। साइड में आपको fingerprint दे रखा होगा और किसी किसी फ़ोन में आपको बैक में fingerprint दे रखा है, किसी फ़ोन में साइड में, और जो ज़्यादा पुराने मॉडल हैं उसमें तो होता भी नहीं है। तो ये आप देख लेंगे, आप ऐसे करके एंटर कर देंगे बस, ठीक है। सेम प्रोसेस रहेगा क्योंकि ये सारे गो सीरीज़ के फ़ोन के लिए सेटिंग मैं बता रही हूँ, इस वजह से मैंने आपको बैक एंड फ्रंट साइड दोनों का बताया। फिनिश पे क्लिक कर लेंगे, ये सेट हो गया आपका fingerprint. आप इस पे जाके इसको रीनेम भी कर सकते हैं, जैसे fingerprint 1 है तो आप इसको अपना नेम दे सकते हैं। रीनेम कर लिया हमने, fingerprint कन्नू के नाम से आ गया। डिलीट करना तो यहाँ से क्लिक कर लेंगे। अभी फ़िलहाल मैं बैक कर दूंगी। ऐड fingerprint पे जाके आप दूसरे fingerprint ऐड कर सकते हैं। व्यू fingerprint पे जाके आप fingerprint लगाएंगे तो आपका fingerprint होगा तो आप पे हाईलाइट होगा, ठीक है। जैसे fingerprint 1 2 ऐसे सेट कर रखा है तो। इसके बाद यहाँ पे इसको ऑन रखना है हमेशा। सीन एप्लीकेशन पे जाएंगे तो कॉल एक्सेप्ट कर सकते हैं, कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं fingerprint से आप, जब आप वो वाला फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, कॉल रिकॉर्डिंग कॉल पे हैं तो। और इस पे जाने के बाद आपको, अ, साइड टच के ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। हल्का टच होते ही ये अनलॉक हो जाएगा। बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप इसको अनलॉक करेंगे तो देख सकते हैं हल्का सा टच करने पे ही ये अनलॉक हो चुका है फ़ोन। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।